सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्क्राइब दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप दिख रहे हैं टेकनिकल गुरुजी चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पे इस बबल रैप में है मेरे पास exclusively Realme C1 जो की आया है दोस्तों सीधा factory में assembly line से निकल के मेरे पास इसलिए कोई इसका main box फिला हमारे पास में नहीं है लेकिन दोस्तों में हाइलाइट है वो है यह फोन और यहाँ पे करता हूँ इसको boot I hope की इसमें battery हो भईया फोन वैबरेट तो हो गया है तो यहाँ पे दोस्तों फोन भईया जब तक होता है और हम बात करते हैं फोन के physical overview की तो यहाँ पे दोस्तों मिलता है right side में power lock unlock button ओपर की तरफ या कुछ भी नहीं है फोन दोस्तों लेके आता है अपने साथ में left side में volume open down के लिए buttons और यहाँ पे जो sim tray है Macverse को देखता हूँ open करके कि यार क्या यहाँ पे realme ने अपना वादा निभाया है क्या जो शुरुआत से उस्तों अभी तक लेके आई है dedicated एक memory card slot तो जी हाँ बिलकुल दोस्तों को मिल जाता है dedicated card slot काफी अच्छी बात है इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे phone में नीचे की तरफ है यह primary grill speaker के लिए उसके अलावा है micro USB port, microphone और हमारा सबका प्यारा headphone jack phone दोस्तों लेके आता है अपने साथ पीछे की तरफ यह glossy finish वाला design जहाँ जहाँ दोस्तों नीचे है realme की branding और ऊपर दोस्तों यह जो दोनों ही camera's है यह है 13 plus 2 megapixel के साथ में ready flash आपको कोई भी fingerprint scanner दोस्तों इसके दर दिखने को नहीं मिलता है लेकिन जो चीज मिलती है वो है सामने की दरफ यह बड़ा सा 6.2 inches का एक display इस notch के साथ में और यहाँ दोस्तों इसी notch में है एक front facing camera साथ में आपके earpiece और कुछ sensors और यहाँ पर जो camera है यह है 5 megapixel का तो मैं दोस्तों करता हूँ जल्दी सेट हम बात करते हैं बागी details के बारे में भी आप फोन के अंदर क्या है और क्या नहीं है अब दोस्तों मैं सेट करता हूँ face unlock को और काफी जल्दी जल्दी हो गया है हमारा चहरा enroll मैं इसको कर देता हूँ on सब कुछ जल्दी जल्दी continue set up as new phone get started तो यह दोस्तों हो गया है फोन हमारा boot जो की है realme c1 मैं इसकी brightness को थोड़ा सा कम कर लेता हूँ और उसके बाद में आप देख में दोस्तों यह है कुछ ऐसा phone जहाँ पे सामनी की तरफ है यह 6.2 इंचिस का एक notch वाला hd plus display और यहां पे दोस्तों से बात करता हूँ अगर settings की तो मैं एक बड़ थोड़ा से इसको और कम करता हूँ इस फोन में भी है snapdragon 450 प्रोसेसर इसमें दोस्तों 2GB की RAM है काम करता है android version 8.1 पे और यहां पे दोस्तों storage जो है 16GB की जिसमें से कुछ 7GB की storage मेरे पास में available है तो यह दोस्तों जो phone है आप समझेए कि realme 2 का ही एक थोड़ा सा lower variant है जहाँ पे आपको मिलता है दोस्तों यहाँ पे snapdragon 450 प्रोसेसर वही बड़ा notch वाला display वही दोस्तों बड़ी सी battery यहाँ पे लगी है जो है 4,2,3,0 mAh की साथ दोस्तों वही dual rear camera combination है जो चीजें missing है वो दोस्तों बात होती है आपे fingerprint scanner की पीछे की तरफ उस diamond pattern की और यहाँ पे दोस्तों सामने की तरफ जो आपको मिल जाता है camera वो घटिया है हो गया है इस realme c1 की Mac बर जली जाता हूं settings में और यहाँ पे अपना जो चेहरा है उसको हम करते है test की भाईया वो कैसे होता है unlock और यहाँ दोस्तों मैं इसकी तरफ अभी नहीं देख रहा हूं तो यह दोस्तों realme c1 मुझे खुशी इस बात किये कि अगर हमको snapdragon 450 मिलता है 7000 से कम की कीमत में और इस notch वाले बड़े display के साथ दोस्तों तो यह अपने आप में काफी अच्छी बात है बड़ी battery के साथ में in fact तो यह दोस्तों हो गया है भईया phone launch बाकी box वोगरे के साथ में जो videos हैं वो शायद आप बात में देखें लेकिन फिलाल दोस्तों यह exclusive look था जहाँ डिरेक्ली phone निकल के है factory से सीधा आपके लिए realme c1 बाकी दोस्तों आप मुझे बताई कि आपको यह phone कैसा लगा मैं भी आपे सामने आपके लिए screen पे कुछ camera samples को add करता हूँ इनको आप द यह कुछ और fresh काम करते हैं इसी phone को लेके कुछ surprise लेके आता हूँ मैं आप सभी के लिए दोस्तो फ्लाग भी इतना है यह देख लिए आपको बतने बाद मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको कोड़ थालो सुझा हो तो आपने जी कमण करना मत भूलिए का अगर आपने इस व्लाइक शिर नहीं किया तो लाइक बगर दिजिए शेर भी कर दिजिए और चैनलों सब्स्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ व्लाइक लेतना ही दोस्तों जैहंद वन्दे मातरम